नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि हिमाचल प्रदेश में झाड़ियों में मिली युवक की जो है लाश, तो कहाँ की न्यूज़ है पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है, वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है कि सोलन के देवघाट में सड़क किनारे झाड़ियों में मिली नौजवान की लाश अभी शनाख्त नहीं। तो हिमाचल प्रदेश के सोलन से न्यूज़ है कि देवघाट में पंच परमेश्वर मंदिर के समीप सड़क के निचली तरफ एक अज्ञात शव गली सड़ी हालत में मिला है, जिसे इलाके में सनसनी फैल गई है। एएसपी सोलन अशोक वर्मा स्वयं मौके पर पहुंच मौजूद रहे। उन्होंने बताया कि सड़क किनारे काम कर रहे लोक निर्माण विभाग के कर्मचारियों ने सपरून चौकी को सूचना दी कि सड़क के निचली तरफ झाड़ियों में एक शव पड़ा हुआ है, जिस पर तुरंत कार्रवाई करते हुए पुलिस की टीम मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में लिया। एएसपी ने बताया कि प्राथमिक दृष्टि में शव किसी नौजवान का लग रहा है और शव जो है दो तीन दिन दो तीन दिन है, जिसकी वजह से शव सड़ना शुरू हो गया है। अभी शव की शिनाख्त नहीं हो पाई है। उन्होंने बताया कि एफएसएल की टीम को बुलाया गया है, जांच के बाद ही पूरी बात जो है पता चल पाएगी। तो दोस्तों, ये थी हिमाचल प्रदेश के सोलन से न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है, वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।